स्वागत है आपका अपने YouTube channel pharmacy Gyan पर। अगर आपने हाल ही में अपना pharmacy कोर्स कंप्लीट किया है और अगर आप ड्रग लाइसेंस अप्लाई करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको ये पूरा वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि ड्रग लाइसेंस से जुड़े एक नया नियम जो अभी आया है वो आपके लिए बेहद जानना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इस नए नियम को नहीं जानेंगे तो आपको लाइसेंस तो मिलेगा नहीं, साथ ही साथ आपके ऊपर धोखाधड़ी और जालसाजी के आरोप में आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है, आप जेल जा सकते हैं और इसके लिए ज़मानत भी नहीं मिलेगी। असल में बात यह है कि जब मैं pharmacy काउंसिल गया अपने कॉलेज के ऑफिस काम से, तो वहाँ पर एक जो लड़का था वो अपना लाइसेंस बनवाने के लिए आवेदन दिया था। तो लाइसेंस बनाने के आवेदन देने के बाद भी उसका लाइसेंस नहीं बना, तो वो आया था मिलने के आखिर क्या कारण है कि उसका लाइसेंस नहीं बना। तो वहाँ पर जो रजिस्ट्रार थे उन्होंने कहा कि पहले जो डॉक्यूमेंट लगते थे और जो जो तरीके थे वो सारे तो हैं ही, एक नया सर्कुलर जारी हुआ है ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया के द्वारा कि जो लोग भी ड्रग लाइसेंस के लिए आवेदन देंगे उनको रजिस्ट्रार के सामने इंटरव्यू देना होगा। ये इंटरव्यू ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, इसमें सब बेसिक क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे। तो मेरे सामने ही उस लड़के से क्वेश्चन पूछा गया। पहला क्वेश्चन था कि आपने जो डिप्लोमा इन pharmacy का कोर्स किया है वो कोर्स कितने साल का है। उसके बाद उससे क्वेश्चन पूछा गया कि पीसीआई का फुल फॉर्म क्या है। और तीसरा क्वेश्चन ये बोला गया उनसे कि आपने जो जो सब्जेक्ट की पढ़ाई की है, जो जो पेपर का एग्ज़ाम दिया है, उसे लिख के दिखाइए इस कागज़ में। आपको विश्वास नहीं होगा, डिप्लोमा इन pharmacy का कोर्स सिर्फ दो साल का पूरा होता है, ये सिर्फ उस लड़के ने बताया। पीसीआई का फुल फॉर्म भी वो नहीं बता पाया और साथ ही जितने सब्जेक्ट उसने लिखे वो सारे गलत के गलत थे। इसके अलावा वहाँ पर जो मौजूद रजिस्ट्रार थे उनसे कहा कि देखिए मैं तो आपको छोड़ रहा हूँ, लेकिन मैं आपको पुलिस को भी भेज सकता हूँ, क्योंकि अगर आपने सही से डिग्री प्राप्त की थी तो आपको कम से कम अपने सब्जेक्ट के बारे में मालूम ज़रूर होता। आपने सारे सब्जेक्ट के नाम गलत लिखे, इसका मतलब आपने डिग्री कहीं से खरीदी है या आपने एग्ज़ाम नहीं दिया है, और इस तरह से उनको वापस भेज दिया जाता है। उसके बाद आगे वो बात करते हैं कि इसके बाद भी अगर वो सब्जेक्ट बता देता तो उससे उस सब्जेक्ट से जुड़े क्वेश्चन पूछते, जैसे कि डिप्लोमा इन pharmacy में पहले साल में छः सब्जेक्ट हैं और दूसरे साल में छः सब्जेक्ट हैं। तो पहले साल में अगर वो तीन सब्जेक्ट का भी नाम लिख देता, जैसे कि human anatomy and physiology, pharmaceutical chemistry one, और Pharmaceutics वन, ये तीन सब्जेक्ट हैं और तीन सब्जेक्ट हैं। HECP है, उसके बाद Pharmacognosy है, तो इस तरह से सब्जेक्ट हैं। तो उन सब्जेक्ट से जुड़े क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। जैसे कि अगर सब्जेक्ट में उस उस बंदे ने अगर सब्जेक्ट का नाम लिख दिया होता तो उससे पूछा जाता कि आखिर बताइए कि आपने ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के पेपर में क्या सीखा, क्या पढ़ाया गया। तो उसमें आपको छोटा सा जवाब दे देना है कि ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में हमारे बॉडी के स्ट्रक्चर और उसके एनाटॉमी, उसके फंक्शन कैसे कार्य करते हैं, उसके बारे में बताया जाता है। मतलब सामने वाला रजिस्ट्रार्स आपसे ये जानना चाहता है कि आपको कम से कम बेसिक नॉलेज है कि नहीं, आपने यूं ही डिग्री प्राप्त कर ली है सिर्फ बिना क्लास किए या किसी भी तरीके से फेक तरीके से आपने डिग्री प्राप्त कर ली है। इसीलिए मेरे दोस्तों, आप अगर अपना लाइसेंस के लिए अप्लाई करने के बारे में सोच रहे हैं तो कम से कम इन प्रश्नों के बारे में ज़रूर ध्यान दीजिए कि डिप्लोमा इन Pharmacy का कोर्स कितने साल का होता है या बैचलर इन Pharmacy का कोर्स कितने साल का होता है, पीसीआई का फुल फॉर्म क्या है, ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया क्या कार्य करता है। उसके अलावा जितने भी सब्जेक्ट हैं उनको कम से कम आप लिख करके प्रैक्टिस कर लीजिए कि आपके मार्कशीट में जो सब्जेक्ट है आपको मालूम है कि नहीं। बी फार्मा वाले फाइनल ईयर के जो सब्जेक्ट है उनके बारे में ज़रूर ध्यान दे ले और Dpharm फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के जो सब्जेक्ट हैं उनके बारे में भी पूरे अच्छी तरह से जान लें कि उन्होंने किस किस सब्जेक्ट के बारे में एग्ज़ाम दिया है। उसके साथ साथ आपको अपने सब्जेक्ट के बारे में एक एक छोटी नॉलेज होनी चाहिए कि जैसे HAP में आपने क्या पढ़ा, क्या सीखा, Pharmacognosy में क्या सीखा, Pharmaceutics में आपने क्या सीखा, Pharmaceutical chemistry 1 में आपने क्या सीखा, आ, ही, आ, उसके बाद जो है सब्जेक्ट आता है HECP, तो इसमें आपने क्या सीखा। उसके बाद आ, उसके बाद एक और सब्जेक्ट आता है HCP, hospital and clinical pharmacy, उसमें आपने क्या सीखा। जैसे मतलब छोटे-छोटे क्वेश्चन के आंसर आप क्या कर ले, तैयार कर ले, बहुत आसानी से आपको वो अपने नेट में भी मिल जाएंगे और आपको ये जानना ज़रूरी भी है, ताकि ऐसा इसीलिए किया गया ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया के द्वारा पूरा इंडिया में जितने भी स्टेट Pharmacy काउंसिल है वहाँ के रजिस्ट्रार को ये इसीलिए आदेश दिया गया क्योंकि बहुत सारे ऐसे आ, मतलब लाइसेंस दे दिए गए हैं जो योग्य नहीं थे और योग्य होने के नहीं कारण उनके द्वारा जो है सही से दवाओं का डिस्पेंस नहीं हो पाता है, गलत दवाइयाँ मरीजों को दे दी जाती है जिनके चलते उनकी हालत बिगड़ जाती है, उनके शरीर पे साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं और यहाँ तक कि उनकी मृत्यु भी हो जाती है। तो इस तरह की चीज़ों को रोकने के लिए ये कदम उठाया गया और सबसे बड़ा इसमें उन पर दबाव बढ़ा है जो अलग-अलग एसोसिएशन है, स्टेट Pharmacy काउंसिल में जो जो एसोसिएशन है या फिर नेशनल लेवल पे जो जो एसोसिएशन है उनके दबाव के कारण, क्योंकि उन्होंने आंदोलन करके एक मुहिम चलाया कि किसी भी ऐरे गहरे को लाइसेंस नहीं दे दिया जाए, कम से कम उसका आप एक मूल्यांकन करें, इंटरव्यू लेकर के एक मूल्यांकन करें, ताकि जिसको ये लाइसेंस मिल रहा है, ये जिम्मेदारी सौंपी जा रही है, वो एक योग्य पर्सन हो।
सारे क्वेश्चन के आंसर अगर आपको चाहिए कि फार्मास्यूटिक्स अलग अलग सब्जेक्ट के क्या क्या बेसिक नॉलेज हैं, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको बेसिक नॉलेज मिल जाएगी। इंटरव्यू में जाने से पहले उन सारे वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।